हेलो दोस्तो मैं विकी गुपता आप सबका स्वागत करता हूं एक बर्फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल विकी गुपता डिटुरियल्स में तो दोस्तो हम लोग मैठ प्रैक्टिस के तौर पे कुछ सवाल किये थे सेट वार में ठीक है आज मेरा सेट नंबर टू च सबसे पहल्त सब्सक्राइन्द सब्सक्राइल थेटा अगर हम यहां से सेग स्कुरा थेटा निकालें सेक्टामिक यह रिकाले ही- – – fait – 1 plus rather 제 2 यहां से 10 square theta निकल गया अगर में अपिर 10 square theta निकल हो गा 10 square theta हो जाएगा 0 square theta – 1 क्या हो जाएगा 0 square theta – 1 यह मेरा एक फ़र्मुला से थीन फिर्मुला बने गया इसलिए इसको note कर दीजे ठीक है अब देखिगे यहाँ पर इसको solve करेंगे 10 square theta 1 बटा 1 प्लस 0 주고 6 थीplaces तो है ही ठीक है? फिर minus में 0 waktu देखें अब यहाँ पर आपको एक formula पता होगा a squared minus b squared तो होता है a squared minus boi तो होता है a plus b into a minus b होता है क्या होता है a plus b into a minus b यहाँ पर देखें 0outer beliefs अगर हम यहाँ ब्लस b तो a²-ba² a-b 2a-b यहां लिख सकते हैं sec theta 1 एक बार जोड़ेंगे एक बार गठा देंगे यानिके sec theta minus 1 ठीक है और नीचे क्या है 1 plus sec theta ठीक है अब देखे 1 plus sec theta 1 plus sec theta यानि sec theta plus 1 ये दोनों क्या हो जाएगा cancel क्या बचेगा अब यहां प्श suisuse select हिट्टा फैसर भीटता यहां पर से प्रहस से से थीट्थ से थीट्ट माइनस से यह से पर यह से से थीट्थ माइनस से थीट्थ से थीट्थ चैनल हो जाएगा उनसर ओप्शनक सावए new nenhumсы पूट कर दीजिए आपका अंसर आजाए कि माइनस वर्ड ठीक है समझ गये होंगे तो फिर अगला सवाल लेखते हैं सेकेंड नमबर सवाल पर बहुत अशा सवाल है ठीक है इसको कैसे सौल करने है सबसे पहले तो इस टोटल मुल्टीप्लाय कर दीजिए यानि कि गुणा कर देए ठीक है तो क्या आप पर कुछ करना नहीं है यहाप किजिए कि यहाप पलस वन करके माइनस वन कर दीजिए ठीक है अगर हम इसको 1 का q कर देते हैं कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा अगर हम इसको ब्राकेट में हां सबंद करतेंगे अब यहां से एक formula बन रहा है कि A पलस B का हॉल Q क्या होता है देखिए होता है Q पलस B Q पलस 3 A स्क्वार B पलस 3 A B स्क्वार क्या होता है Q पलस B Q पलस 3 A स्क्वार B पलस 3 A B स्क्वार ठीक है यह फर्बुला होता है यहाँ पर हम इसको Q पलस B Q पलस 3 A स्क्वार B plus 3ab square ठीक है? यहाँ पर हम इसको लिख सकते है p plus 1 का hall q minus 1 तो पहले सी था minus 1 लिए थे ठीक है? चुकि plus 1 पर भी minus 1 कर दिये थे ठीक है? तो कोई effect नहीं पड़ेगा ठीक है ना इसको हम लिख सकते हैं देखें यहाँ जब इसको तोड़ीगा p plus 1 का hall q यहाँ पर 1 multiple है यहाँ पर 1 multiple तो उतना ही आएगा फिर यहाँ पर 3p square यहाँ जब कीजेगा 1 का square तो 1 ही होगा ठीक है? यहाँ पर p plus 1 का hall q लिख सकते हैं इस फर्मूला के तो पर ठीक है? तो p plus 1 का hall q minus 1 अब देखें p कमान कितना दिया है तो 99 में यहाँ पर p कमान रख देगे है 99 plus 1 का plus 1 का hall q हो जाएगा ठीक है? और minus 1 ठीक है? अब देखें यहाँ पर इसको आप note कर सकते हैं ना तो देखें 99 plus 1 क्या हो जाएगा? 100 100 का q और minus 1 ठीक है? 100 का q और minus 1 तो 100 का q कितना हो जाएगा? यानि कि 1 पर कितना 0s? 6 0 1 2 3 4 5 6 फिर minus 1 जिब इतना में minus 1 घटाईगे तो कितना आजाएगा? 1 2 3 5 6 6 9 आएगा यह मेरा क्या हो जाएगा? answer ठीक है? यानि option अबर देखें D आपको इसको फिर से समझाते हैं अच्छा तरीका से फिर से समझें, देखें सवाल दिया हो था पी बेरो 99 तो P into P square plus 3 P plus 3 कमान पूछ रहा था, ठीक है? आप इसको P को पूरा में multiply करते हैं यानि कि गुना करते हैं तो P Q 3 P square plus 3 P यहां तक तो आप समझ गया है अब फिर देखें, यहां पर हम यह किया है कि plus 1 करके minus 1 कर दिया ठीक है, एक plus 1 करके minus 1 करके इसको इफेक्ट नहीं पड़ेगा चुकि कट कर, तोरों कट के उतना ही आएगा अब क्या किया है, कि 1 का हम Q कर दिया है थीक है, 1 का Q करके इसको हमसे ब्रैकेट में बंद कर दिया क्या कर दिया ब्रैकेट में बंद कर अब यहां से मेरा formula बन गया पी पलस 1 का whole Q ठीक है, इस formula बनाने कर लिम इतना है पी पलस 1 का whole Q हो जाएगा एक Q P It более Q 5P plus 3A square B plus 3B sqa Kara Add- tीक है यारी को option number क्या था? D था, ठीक है? समझ गया होंगे, इसको आप note कर सकते हैं. अगला सवाल देखते हैं, थिरी number सवाल. आई दोस्तों थिरी number सवाल करते हैं, ठीक है? सवाल number 3 है, दो संख्याओं का अनुपाद, 3 अनुपाद, 4 है, और उनका लगुत्तम समावर्द एक 180 है, तो दूसरी संख्या क्या होगी? बहुत अच्छा सवाल है, बहुत इजी भी सवाल है, अच्छा तरी कर समझे, देखे, दो संख्याओं का अनुपाद, 3 अनुपाद, 4 है, पाली संख्या, दूसरी संख्या, ठीक है, इसको आप पाली संख्या माल लीजे, इसको आप दूसरी संख्या माल लीजे, पाली संख्या 3 अनुपाद, यानि 2 संख्याओं का अनुपाद, 3 अनुपाद, 4 है, उनका लगुत्तम समावर्द एक कितना दिया है, 180 तो आप बताइए एक कमान कितना हो जाएगा 180 बटा 12 समझे है राम से तीन अनुपाद चार यानि इन दोन संख्याओं का अनुपाद ठीक है लगूतम समावर्द कितना दिदिया है 180 दिदिया है यानि कि 3 और 4 का लगूतम कितना होगा अब बताइए दूसरी संख्याँ क्या होगा यह मेरा पाली संख्याँ था यह मेरा दूसरी संख्याँ यानि कि पाली संख्याँ यह हो गया है यह मेरा क्या हो गया दूसरी संख्याँ दूसरी संख्याँ चार है तो 4 का मान कितना हो जाएगा पंदरा गुने चार यानिके साठ ये मेरे क्या हो जाएगा अंसर यानिके अप्शन नमबर C ठीक है समाज ये देखे दो संख्याओं का अनपाद तीन अनपाद चार है और उनका लगुतम समावड़ते 180C है यानि इन दो संख्याओं का अब दो समावड़ते कितना है 180C अब बता है ये तीन और चार का हेलसी हैं 12 12 का भिलू कितना देदिया है 180C यानि 12 का मान 180 तो एक का मान 180 बटा बारा ठीक है जिसीख देखे तीन आम का दाम है 12 रुपिया तो एक आम का दाम कितना हो जाएगा बारा बटा 3 यानि कि 4 रुपिया एक आम का दाम 4 रुपिया तो ना 3 आम का दाम 12 रुपिया ठीक है उसी तरह से यहां पर भी है ठीक है यानि कि एक का भिलू एक सोसी बटा बारा तो 12 से 15 बारा में कर देखे आप 4 का भिलू को निकालना था तो 4 पंद्रा चक 60 यानि क्या हो जाएगा दूसरी संख्या क्या हो जाएगी 60 अगर आपसे पहली संख्या पूछती अगला सवाल देखता है, four number सवाल, समाज गया होंगे, बहुत अच्छा, easy सवाल था, ठीक है, आई दोस्तों इस four number सवाल करते हैं, four number सवाल देखे, height and distance है, देखे, antivisive exam में, height and distance से सवाल पूछ रहा है, ठीक है, इसलिए इसको बिल्कुल अच्छे तरगे समझेगा, सवाल ह है, कि जीसे समय सुर्क की उचाई 30 degree होती है, ठीक है, उचाई 30 degree दिया है, ठीक है, उस समय मिनार की छाया की लंबाई 9 meter होती है, तो मिनार की उचाई, यानि कि उसका height पूछ रहा है, ठीक है, ये मेरा धरातल है, ये मेरा पिर्थवी है, ठीक है, ये खंबा यानि की मिनार ह खड़ा कर दिये, ठीक है, इसको हम क्या कर दिये यहां से, यहां से हम इसको मिला दिये, ठीक है, यह धरातल में मिल गया, देखे, जब भी उन्यान कुर मनेगा, तो नीचे से उपर उन्यान कुर, और अबनमन कुर होता है, तो अबनमन कुर होता है, उपर से नीचे, ठीक है, यह मेरा धरातल था, क्या था, धरातल, ठीक है, यह क्या हो गया मेरा, यह मिनार की उचाई हो गया, इसको मिनार ले लिए, तो यह क्या हो गया, मिनार की उचाई, अब यह धरातल, जब यह, अब यहां पर सुर भगवान है, ठीक है, यह सुर भगवान है, यहां से अगर परका 3 डिगरी है तो उचाई है यहां पर क्या हो गई यह 30 डिगरी हो गया है । Nature ए उस समय मीनार की छाया की लंबाई 9 मिटर है। इसका र aanड़े से भावा हैं। 9 और आपको पता है यह लंब पढ़ रहा है कि यह बनेगा नाइंटी भिश्टि गरी नाइंटी बनेगा तििर भूज को यह होता है यह क्या होता है करन होता है यह हमें साथ fix रहेगा ठीक है यह हमें सा fix रहेगा यह कोई बद्दिगा नहीं यह दोनों बदलता रहता है अधार और lump अधार और lump बदलेगा ठीटा के सामने वाले भुजा को क्या बोलते हैं ठीटा के सामने वाले आधार ठीक है जिसकों हम लोग बोलते हैं base base यानि की आधार है ना तो ये दोनों condition के हिसाप से change होते रहेगा अगर ठीटा के सामने वाले बुझा lump कहलाएगा अगर ठीटा हम यहाँ ले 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 अगर यहाँ पे 30 degree यहाँ पे होता तो यह मेरा lump होता ठीक है लेकिन 30 degree के सामने वाले बुझा lump कहलाती है और जो बच गया वो मेरा अधार हो जाएगी और पता है आपको कर्न हमेशा fix रहता है अब निकालना क्या था था तो निकालना था lump है इसके उचाएन निकालना है ठीक है यह निकालना है और यह दे दिया है इसके बारे में कोई चर्चाद नहीं किया है करने के बारे में कोई discussion नहीं है इसके बारे में discussion है और इसके बारे में 9 meters दे दिया है अब देखिए P और B आप बताएए P और B किसका प्रोला होता है तो तो tan ठीक है देखिए आप tan ठीक पर क्या होता है P बटा B तो P निकालना है और B दे दिया है तो यहाँ देखिए यहाँ पर देखिएगा 10 क्या हो जाएगा 10 30 degree लेंगे 10 30 degree A B बटा B C A B बटा B C आपको details से बता रहे है इसलिए बता रहे हैं आपको अच्छे तरीका से समझ में आ है A B बटा B C लेंगे A B यानि कि P देखिए आपके 10 30 का मान क्या होता है P बटा B तो P कितना है P है A B ठीक है और B कितना है B C है यहाँ पर B C ले लेंगे अब 10 30 degree मान कितना होता है 1 by root 3 होता है क्या होता है 10 30 degree मान 1 by root 3 A B का बेलू क्या निकालना है तो A B का बेलू तो P निकालना ही है पर्पेंटिकूला यानि कि इसको हम height यानि कि उचाई है ना तो हम इसको H मान लेते है क्या मान लेते है H height बरबर निकालना है H हो गया B C कितना देदी है 9 9 meter है यहाँ से H root 3 यानि 3 या 9, यानि कितना जाएगा, 3 root 3, यह मेरा क्या हो जाएगा, अंतर, यह मेरा क्या निकल गया, उचाई, यह मेरा height निकल गया, h निकल गया, ठीक है, ना, उचाई निकल गया, किता निकल गया, 3 root 3, तो option देखें किसमें है, option number a में है, ठीक है, तो यह जो मेरा उचाई ह होगा यह मेरा हाइट होगा यह कितना हो जाएगा यहांपे थेरी- predicting हो चायता एक ठीक है जो यह हो जाएगा ठीक है ना समझ केedar सब्सक्राल होगे कुछ नहीं था इस यहां पर त किस दिर और ह इस यहांपे बन रहा है उस अचाहे निकालना। यानि इसके और इसके बारे मेंatal ingzkust कराएं कि बारे में कोई नहीं करने के बारे में तक है यह हम आ shortcuts जाता है बतलता है यह दोनों condition के साब से change होते रहता है ठीक है हम यहां पे आप पात है कि प्रकुलेशन कीज़िएगा तो आप का जाएगा ठ्री रूट थिरी ये जब थियो तो यह मिनारगी उचाई निकलिए है ठीक है चलिए अगरा सवाल देखते हैं 5 नूमर सवाल समझ में आ गया होगा आईए दोस्तों इस 5 नमबर सवाल को देखते हैं सवाल है 2x प्लस 3y बडबर 11 बड़र 2 ठीक है और xy बड़र 5 बड़र 6 तो 8x q प्लस 27y q का मान क्या होगा ठीक है यह मेरे 4 ओप्षन है बहुत से सवाल इसमों देखें कैसे करते हैं ठीक है देखिए आप यहाँ प्लस 3y बड़र 11 बड़र 2 आप यहाँ पर देख रहें निकाम लाखे है 8x q प्लस 27y q कुछ भी होगा तो घन के रूप में होगा तो दोनों तरफ हम घन कर देते हैं घन करने यारे कि 27 2x प्लस 3y का हॉल q करेंगे ठीक है बड़र 11 बड़र 2 का हॉल q करेंगे जो भी करेंगे बड़र के दुनों साइट करेंगे है ना देखिए अब आपको पता है एक फर्मूला यहाँ पर लिख देता है a प्लस b का हॉल q क्या होता है तो देखिए होता है a q प्लस b q प्लस 3ab into a प्लस b होता है क्या होता है a q प्लस b q प्लस 3ab into a प्लस b ठीक है तो यहाँ पर तोड़ देखिए a प्लस b का हॉल q a q यानि 2x का हॉल q ठीक है a q यानि 2x का हॉल q प्लस b q यानि 3y का हॉल q प्लस 3 into a प्लस b देखिए into a प्लस b प्लस 3 a b into a plus b 3 a b किज़ेगा तो क्या हो जाएगा 2 x in 2 3y ठीक है ना into a plus b यानि कि 2 x plus 3y ठीक है 11 q क्यों क्यों होता है 11 q होता है 1331 ठीक है 1331 बटा 2 q क्यों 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 तो 8 हो जाएगा ठीक है समझ गे होंगे अब देखें आपर 27 टू का क्यों कितना हो जाए 8 और एक्सक्यू यानि क्या हो जाएगा 8 एक्सक्यू प्लस 27 वाई क्यू ठीक है प्लस आप यहां पर गुना कर दीजिए देखें थिरी तिन दूनी छो चोती आठारा तिन दूनी छो एक्स वाई आप देखें आपर आप देख रहे होंगे एक्स और वाई का बांगितना दीया है पांच व्यली एक्सक्यू एक्सक्ति चक्ता है पांच वठ्टाथा लिख सकते हैं क्यों तो बुना, 2x प्लस 3y 2x प्लस 3y को बार किता है, यह 11 बार 2 तेहां पर 11 बार 2 लिख दीजे 11 बार 2, और अपर 1331 बार 8, ठीक है अब गर यहां से कुछ करता है, कार दीजे 6 से कितना बार में कटेगा, 6 से 3 बार में कटेगा, ठीक है चोती है, 18, अब देखें, आपर 8x q प्लस 27y q देखें, निकालना क्या है 8x q प्लस 27y q यही निकालना है, तेहां देखें, कैसे होगा जो भी इतना है न, बराबर के उसाट बेज़ दीजे तो क्या हो जाएगा 1331 बाटा 8 माइनस में क्या हो जाएगा, दिखलीजी 1155 ठीक है 1155 यानि 5-13 और 11 यानि कि 1155 1155 आप 55 तिया कितना हो जाएगा, 5-15 कि 5 7 में राएग, 5-15 16 ठीक है, यानि कि 165 बाटा 2 हो जाएगा चुकि बाटा में 2 था बराबर को साथ बेज़ती है, माइनस में कर दी है, अब यहां से घटा दीजिए, इसको आप मिठा देते हैं, ठीक है, अब यहां पर क्या हो जाएगा, 8XQ, प्लस 27YQ, ठीक है, यहां पर LCM कितना आएगा, 8 आएगा, ठीक है, तो 1331 उपर हो जाएगा, माइनस, दूर्से 8, 4 में, और 4 से मल्टिप्ला करने 165 में, तो 25 के सुनना हाथ मेरा दो, 2624, 2526 के 6 हाथ मेरा दो, ठीक है, 426, फिर से देख लिएजिए, 2526 के सुना हाथ मेरा दो, ठीक है, 2424, 2526 के 6 हाथ मेरा दो, 426, यानि कि 660, 8XQ, प्लस 27YQ, कमान कितना हो जाएगा, देख लिएजिए, घट पार हो गया, तो साथ, यहां कितना बच गया, 11 में से, 11 से, 12 में से चेकिया, तो 6 बचे गया, यानि 6572, 8 बचे गया, यानि कि यह रहिख जाग ओ जाएगा, 6702, 8, कि हो जाएगा मेरा, अंसर, ठीक है, ओप्षन देख लिएज इकिस में है, औप्षन नूमबर इक्स वाई बरबर कितना मान दे दिया है पांच बटाश्च दे दिया निकाउं यह था ठीक है यह निकाउं आ था आप पता है निकाउंगा है तो देखने क्या है क्यों दिया हुआ है 2 का क्यूं अधिक ना सोचना नहीं घंकर देना है 2x plus 3y का हॉल आपको पता है यहाँ से फिर्ष एक फ्लसला प्सक्राइब कुण में कॉल धी इस 3A2B plus 3AB2 क्या कर दिया क्या क्या कर दिया है यहां से और कल गए 1Q plus BQ plus 3A2B plus 3AB2 समझ गये होंगे बाकि सब काल्क्लेशन था है आप समझ गये होंगे यह निकाल था तो यह निकल गे 640 बटा 8 चलिए एगला सवाल देखते हैं 6 नंबर सबाव आई दोस्तों 6 नंबर सवाल देखते हैं ठीक है बहुत इसा सवाल है सवाल है रूट 3 पर पावर 5 गुने 9 कर स्वार ठीक है बरबर 3 पर पावर N गुने 3 रूट 3 तो N कमान पूछ रहा ठीक है चार ओप्सन है तो देखिए इस सवाल हो कैसे करें सबसे में एक फर्मुला आप पावर M पलस N क्या हो जाएगा एक पर पावर M पलस N जब बेस से समान हो यह मेरा बेस है यह क्या है मेरा बेस है उपर पावर होता है M N पावर है ठीक है जब बेस से समान हो ए यह समान है तो गुना में पावर जुड़ता है एक पर पावर M पलस N ठीक है अब देखिए एक पर पावर M, भागा एपर पावर M, ठीक है, अगर भागा में हो, अगर भागा में हो, तो पावर क्या होगा, घटेगा, एपर पावर M माइनस N हो जाएगा, तो हमको अभी इस फर्मुला का जरूरत है यहाँ ठीक है, यह फर्मुला देखिए, एपर पावर M, एपर पावर M लिखेंगे? One by two. फिर गुना में क्या है? 5 यहां पर 5 हो जाएगा. root थिरी को क्या लिख दिए? 3 पर power 1 by 2 लिख दिए? ठीकी root का ही मान होता है one by two. और गुना में 5 था, तो power गुना में क्या कर दिए? 1 by 2 का multiply कर दिए. फिर गुना, आपको पता है? तो इसको लिख सकते हैं, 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 तो इसको लिख टू ठीक है यानि कि इसको हम तोड़ दिये हैं है ना इसको बात क्या हो जाएगा आपको पता है कि गुणा में पावर जुड़ता है जब बेस समान हो तब ठीक है अब देखें आप हम लिए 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 हैं यहां पर थिरी गुने वावर जो जायेगा यह तो फावरं को टन्हा हो जाए जब पावर गुणा हो जाता है जब पावर रटा तो पावर गुणा हो जाता है तो फिर ठीक है उना ऋना चनल DR1 ऍभाई में अब देखें हैं अब यहाँ भी हम कर सकते हैं क्या कर सकते हैं क्या बता हैं को जब बेस समान हो तो गुना में power जूटता है तो क्या लिए सकते हैं 5 बटा 2 पलस 4 ठीक है 3 पर power 5 बटा 2 पलस 4 ठीक है यह power में है बराबर अब देखें आप 3 N पलस 1 1 पलस 1 बाइ 2 हो जाएगा क्या मता है जब गुना में हो और power समान हो तो क्या हो जाएगा जूट जाएगा इस पर power 1 है तो 3 पर power कुछ नहीं तो हाँ पर 1 है न तो क्या हो जाएगा जूट जाएगा N 1 पलस 1 बाइ 2 क्या हो गया जूट गया अब देखिए आपे, बेस समान है, तो क्या हो जाएगा, पावर समान हो जाएगा, जब बेस समान हो और बराबर में हो तो पावर समान हो जाता है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए हो जाएगा, 5 बटर 2 प्लस 4 बरबर, n प्लस 1 प्लस 1 बाइट 2, अब देखिए माइनस 4 हो जाएगा, ठीक है, अब देखें, अब क्या है, 2, 5 माइनस 1, ठीक है, n क्यों हो जाएगा, माइनस 3 हो जाएगा, ज्याने कि, 4 बटा 2, बरबर n माइनस 1, 3, अब इसको यहाँ भी भेज़ दी जित क्या हो जाएगा, अब इसको पहले, यहाँ पर तोड़ दीजिए, ठीक है, जब इसको आप तोड़िएगा, तो यह इतना आएगा, ठीक है, हम लिख दिए तो रूट 3 था, तो रूट कमान 1 by 2 होता है, तो 1 by 2 लिखे, पावर 5 था तो गुणा हो गया, ठीक है, 3 का स्कुरार 9, फिर इस पावर 2 तो 2 कर दिए, इतना करके, इसको तोड़ दिए 3 अलग कर ठीक है, तो यहाँ पर हम गुणा में पावर टोटल को जोड दिए, देखिए, यह जूट गया और यह जूट गया, ठीक है, 5 by 2 और 4, उसको जब यहाँ वेस समान है, और बराबर में हो तो पावर समान हो जाता है, तो यहाँ पर हम पावर को समान कर दिए, ठीक है, जब प आइए दोश्तों इस 7 नमर स्वाल करते हैं, 7 नमर स्वाल में 30 है, ठीक है, सवाल बहुत अच्छा है, सवाल है कि 1 पलस कॉट स्क्वार A बटा 1 पलस कॉसे के, किसके बराबर हुआ, 4 ओप्सन है, ठीक है, सबसे पहले देख फर्मुला आपको आना चाहिए, फर्मुला है, कॉ कॉसे का स्क्वार A मैनस कॉट स्क्वार A, ठीक है, फर्मुला याद होना चाहिए, कॉसे का स्क्वार A मैनस कॉट स्क्वार A is equal to 1 होता है, ठीक है, अगर हम यहां से, कॉसे का स्क्वार निकालेंगे, तो 1 पलस कॉट स्क्वार A हो जाएगा, ठीक है, 1 पलस कॉट स्क्वार A माइनस 1 हो जाएगा कॉसिक-2A-1 यहापके लिए बहुत important formula ऐ थे तो 1 प्लस κौट 1 प्लस कॉसिक उट है कॉसिक का क्सै का लिख सकते है कॉसिक उट स्कॉयर क्या लिख सकते है कॉसिक-1 इसका जर्ण Nicht-1 कॉसिक-2A कॉसिक-2A-1 थे की बता one plus कौसे के देखी उसके बाद क्या डिलेंगे ठीक है आपको फुरता है a square minus b square a square minus b square a plus b एक बार जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे a minus b ठीक है यह आपको फर्मूला बहुत बार बता चुके है a square minus b square a plus b into a minus b एक बार जोड़ेंगे, एक बार घटाएंगे, ठीक है, यहाँ पर देखें, कुछ नहीं है यहाँ पर Sqlood, लिख सकते हैं, तो 1 का Sqlood, 1 ही होता है, ठीक है, तो A Sqlood, B Sqlood, A A Sqlood, A plus B into A minus B, तो क्या लिख सकते हैं, 1 plus QoSK, QoSK plus 1 into QoSK minus 1, QoSK minus 1, बटा 1 प्लस कॉसेक A ठीक है? उसके बाद देखे 1 प्लस कॉसेक A 1 प्लस कॉसेक A तो ये कैंसल हो जाएगा तो क्या बचेगा? 1 प्लस कॉसेक A माइनस 1 आप ये देखे पलस में 1 है आप माइनस 1 में है तो ये भी cancel हो जाएगा तो क्या बचेगा सिर्फ कॉसिक A बचेगा ठीक है कॉसिक E इम्रा क्या हो जाएगा यह मेरा answer हो जाएगा ठीक है इस सवाल का answer होगा कॉसिक A यानि option number A ठीक है समझ गया हों कि कुछ नहीं था फिर चली अगला सवाल देखते हैं 8 number सवाल इसको आप screenshot ले सकते हैं हाई दोस्तों इस 8 number सवाल हो करते है ठीक है यह बहुत चाह सवाल है पूछा गया सवाल है ठीक है सवाल है sin to power 6 theta plus cos to power 6 theta किसके बराबर होगा यह मेरा 4 option है ठीक है तो देखे option के अरुसार आप answer बना सकते हैं ठीक है न तो option देखीगा तो देखे इससे solve करते हैं सबस्वाल हम लिखेंगे sin q theta का hall square लिख सकते हैं ठीक है यह पर जिसको आप ऐसे लिख दीजेए ठीक है sorry यहाँ पर आप कर सकते हैं sin q theta का hall q ठीक है sinus per theta का hall q कर सकते हैं चुकि जब गुना करने पर 6 theta ही आ सकता है ठीक है plus cos square theta का hall q लिख सकते है जब दोनों power गुना होगा तो यानि cos 6 theta हो जाएगा ठीक है अब इसको आप formula आपको पता होना चाहिए formula है यह aq plus bq ठीक है aq plus bq तो होता है a plus b का hall q a plus b का hall q minus 3ab 3ab into a plus b ठीक है क्या होता है into a plus b a plus b यह होता है a plus bq का hall q minus 3ab into a plus b यह होता है यहाँ से क्या हो जाएगा aq plus bq तो यह मेरा total a हो जाएगा यह total मेरा b हो जाएगा तो क्या हो जाएगा a plus b का hall q तो यानि कि sin square theta प्लस cos square theta का all cube, ठीक है, minus 3ab, 3ab, यानि कि sin square theta, sin square theta into cos square theta, ठीक है, फिर क्या है, a plus b, यानि कि sin square theta, प्लस cos square theta, ठीक है, यहां से मेरा आ गया, अब देखिए, आपको formula पता होगा, sin square theta plus cos square theta कितना होता है, 1 होता है, तो 1 का यहां पर क्या हो जाएगा, 1 का क्यों हो जाएगा, minus 3 sin square theta into cos square theta, फिर क्या है, यह भी 1 हो जाएगा, तो 1 से multiply किजिगा, तो इतना ही आएगा, ठीक है, यहा minus 3 sin square theta into cos square theta, ठीक है, यह मेरा क्या हो जाएगा, यह मेरा answer हो जाएगा, 1 minus 3 sin square theta into cos square theta, देखिए, किसो में है, तो यह देखिए, minus में है, यह यह भी मैनस में है, तो मैनस में तो यह भी अस्क्यार हो, तो यह मेरा option number A हो जाएगा, ठीक है, समझ गे होंगे, कैसे आया, कुछ नहीं था, हम इसको square करके Q कर दी है, और square करके Q कर दी, जब दोनों को गुना के जिगा, तो तो नहीं आएगा, ठीक है, अब यहाँ से A plus B का, A Q plus B Q, A plus B का all Q minus 3AB into A plus B, इसका मान 1 होता है, 1 होता है, सांबस्ट को स्क्रेटा प्लस स्क्रेटा, ठीक है, पिर हाँ आगे, आगे, इकलुक्याशन, 1 minus 3, सांबस्ट को स्क्रेटा एं टो, कॉस्ट को स्क्रेटा, ठीक है, चलिए, पिर अगला सवाल देखते हैं, 9 numbers स्वाल, आए दोस्तों नाइन नमर्स वाल को देखते हैं सवाल है दो प्राकित संख्याओं का अनुपाद तीन अनुपाद पाँच है ठीक है तो उनका गुणनफल 21,60 है तो उनमें छोड़ी संख्या क्या होगी ठीक है देखिए दो प्राकित संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पांच है ठीक है इनका गुनालफल कितना दिया है एकी साथ दिया है ठीक है देखिए हम इसको 3x ले लते हैं 3x इसको 5x माल लते है ठीक है इनका गुनालफल इन दोनों संख्याओं का गुनालफल ठीक ह यानि कि गुनलफर कितना दिया है 260 दिया है अब यहां से काट देंजे 5 से कितना बारे में कटेगा तो देखे 5 चक 20 4 आएगा 5 चक 20 यानि कि 1 आएगा तो 5 3 या 15 ठीक है फिर 5 दूनी 10 ठीक है यहां से हम 3 से काटते हैं तो 3 से काट दियेगा तो 3 यहां से काटते हैं तो चर्ती है 12 फिर 144 यानि 144 यहां पर एकस है एकस है यानि कि 100 स्काइर बरोर कितना आगे 144 तो एकस बरोर क्या हो जाएगा अंडर रूट हो जाएगा 144 असक्वार बराबर उस से जाएगा तो रूट चड़ जाएगा ठीक है तो बारा पचे, साथ, छोटी संक्या है, बारा थिया, च्छतिस, यानि कि मेरा अंसर कितना आज जाएगा, च्छतिस, ठीक है, समझ गया होंगे, कुछ नहीं था, सिंपल था, नेक्स देखते हैं, दस नमर सवाल, और आज का लाश्ट सवाल, ठीक है, आज का लाश्ट सवाल रहेगा, सवाल है, दो संक्या है, तीन नुपाद, चार के लुपाद में है, उनका लासा 84 है, यानि कि LCM 84 दिया है, ठीक है, इससे पहले एक सवाल और किया है, ठीक है, समझ में आ गया होगा, यह भी समझ में आपको आ जाएगा, तो बड़ी संक्या क् देखिए, दो संक्या, तीन नुपाद, चार, तीन और चार का LCM कितना होगा, तीन और चार का LCM होगा 12, ठीक है, तीन और चार का LCM कितना होगा, 12, यानि 12 का value दिया है, 84, ठीक है, यहां से एक का value कितना हो जाएगा, 84 बटा 12, यानि कि 84 बटे 12, एक का value हो जाएगा, ठीक ह तो संख्याँ अनुपात है तौ बड़ी तन के क्या हो गईट है के दोशternal क्यां एक साहर नहीं कि मे तकि ऑर सबकστεन हो जब कि जब खूने कंगे क्रणतिं तक साथ बार में कट जाएगा ठीक हैं एक का वेल्बा नासख ईशन के कर जाएगा और डिया फ़िए टकरणत leis निकालना क्या बड़ी संग्या पूछ तो 3 और 4 में बड़ी संग्या कौन है चार तो 1 का भेलो 4 तो 4 का भेलो सच्छक 28 यानि कि option number A हो जाएगा ठीक है यह मेरा क्या हो गया answer ठीक है अगर वीडियो अच्छा लवद पीज लाइक किजेगा कॉमेंट बबताई कैसा लगा थाइंक यू सो मज जैहिंद वन्दे मात्रम।